students this is part two of linear equation in one variable okay in this video we will study solving equations which have linear expression on one side and numbers on the other side just यहां पे जो use करेंगे इसको जो solve करने को हम use करेंगे उसमें कौन सा method use करेंगे तो generally हम लोग transposing method का use करेंगे और transporting transposing method ही हम लोग use करके कोई equation को solve करेंगे तो transposing method के लिए इसके पहले हम वीडियो में आप लोगों को बता चुके हैं what is the method for solving the equation transposing method okay तो example एक लेते हैं 3x plus 5 is equal to 10 ठीक है तो solve करने के लिए क्या बताए थे उसमें कि variable या फिर constant कोई भी अगर नंबर जाता है तो उसका sign हो चेंज हो जाता है पर plus के लिए क्या आजाता है minus minus के लिए क्या आजाता है तो plus और divide के लिए क्या आजाता है तो इसमें एक चीज क्या ध्यान रखेंगे सबसे पहले हम देखेंगे क्या कि हमारे पास जेनरली इसको हम क्या करते हैं कि लह से प्रश्चान को चाहिए जिसमें क्या हो वेरियेबल के साथ उसका कोई टचस नहीं हो ठीक है समझ में आ रहा है जैसे क्या कि यह हमारे पास क्या 5 ठीक है यहां पर 3 देखते हैं 3 क्या है इस x के साथ क्या है इसमें कोई आपके सांथ नहीं लगा हुआ है तो इसको हम क्या गरेंगे सबसे पहले हम इसको इधर लेके लेके जाएंगे तो जो आपके पास प्योर कॉंस्टेंट दिख रहा है पहले उसी को आपको ले जाना होगा तो यहां जागा 3x is equal to 10-5 and 3x is equal to 5 plus के लिए माइनस हो अब क्या करेंगे x अब तो यहां पर दूसरा तो कोई constant दिख नहीं रहा है इस रिप्याइब दिख रहा है और 3 जो है वो किया है लिनियर एक्प्रेशन वन साइड और अधर साइड आपको क्या है तो आपको नमबर है तो आफ्टर इस सगेंड एक्जामपल 3x minus 5 is equal to 12 ठीक है तो इसमें हम क्या करेंगे वही चीज माइनस है तो उदर सेंड करेंगे तो क्या आपका प्योर कॉंस्टेंट तो यही दिख र देखते हैं नेक्स्ट इग्जामपल क्या कि x plus 3 plus 5 is equal to 18 ठीक है तो सबसे पहले यह है प्योर कॉंस्टेंट यह तो क्या है एक्स के साथ दिवीजन में है तो x by 3 is equal to 18 minus 5 x by 3 is equal to 18 minus 5 होगा तो क्या हो जाएगा आपका तो 13 हो जाएगा and x is equal to what 13 into 3 which is 39 that is our answer okay after this दूसरा एक एक्जामपल देखते हैं अब इसी एक्जामपल में कुछ ऐसे हो जाए जैसे माली जहें क्या कि 5 x by 4 plus 3 is equal to 12 ठीक है तो इस टाइप का हो इसके लिए क्या करेंगे इसके लिए भी वही रूल फॉलो करेंगे तो क्योर कॉंस्टेंट देखते हैं उधर बेजते हैं तो क्या जाएगा 5 x by 4 is equal to 12-3 then 5 x by 4 is equal to what 9 and x is और अब यहां पर आप जो चाहें वह आप क्या कर सकते हैं सेंड कर सकते हैं उसको डिविजन में कर दीजिए इसे क्या x by 4 is equal to 9 by 5 या अब क्या हो जाएगा आपका x is equal to 4 में डिवाइड में हो जाएगा ठीक है तो यह क्या हो गया 36 by 5 आपका एंसर हो गया या फिर इसको डारेक्ली आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं क्या कि डारेक्ट आपको डिविजन में है और मल्डिप्लिकेशन में है तो कहां बेज देते हैं आपको डिविजन में बेज देते हैं यह इसको सॉल्व करेंगे समाज में आया आफ्टर दिस कुछ डूसरे एक्जांपल डूसरे एक्जांपल क्या अब कुछ फ्रेक्शन में हो जाए जैसे क्या एक्स बाइए 3x by 5 प्लस 1 by 2 इस इकोल दो 5 बाइश इस इसी है बिल्कुल सेम वैसे ही करेंगे पहले इसको इधर बेजता है माइनस में मालें जो क्या जाएगा 3x by 5 is equal to 5 by 6 plus 1 by 2 और आप क्या जाएगा 3x by 5 is equal to LCM 6 5 plus 3 ठीक है 8 हो गया आपका 3x by 5 is equal to 8 by 6 and then after क्या हो जाएगा आपका 3x direct x is equal to लिखते हैं क्या 8 by 6 into 5 by 3 ठीक है 5 ऊपर चला जाएगा 3 आपका आपका नीचे चला जाएगा और कैंसी जो कर जाएगा 236 248 और यह आपका कितना हो गया 14 20 by 9 okay this is our answer okay I hope that you learn very easily after this in the next video we will see the application of this topic okay thank you for attending the class